Hello everyone, welcome back to my healthy channel. तो आज बनाते हैं khire ka juice, जो कि इस गर्मी के लिए काफ़ी Healthy juice होता है। और साथ में ही हम बनाएंगे खीरे का ही रायता, जो आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे बनाना है। अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम जूस बनाना शुरू करते हैं। khire ka juice बनाने के लिए हमने यहाँ पे 500 ग्राम खीरा लिए हैं और इसे हम अच्छी तरह से पहले धो लिए हैं। और अब हम इसके हेड को इस तरह से काट लेंगे और इस तरह से थोड़ा कट लगा देंगे और इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे हम इस तरह से रब कर लेंगे ताकि जो खीरे के अंदर कड़वाहट वगैरह है वो निकल आए। तो इसी तरह से हम तीनों खीरों को तैयार कर लेते हैं रब करके। और इसके छिलके को हम नहीं हटा रहे हैं क्योंकि इसके छिलके में बहुत ज़्यादा विटामिन्स होते हैं, तो नहीं इनके छिलके को हटाइएगा, बिना छिले ही इन्हें हम यूज करेंगे। तो अब हम सारे खीरे को एक ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। इस तरह से पतली वाली ग्रेटर ले लीजिएगा और इसे अच्छी तरह से सारे खीरे को ग्रेट कर लीजिए। और ये देखिए हमने खीरे को ग्रेट करके तैयार कर लिए हैं इस तरह से। और अब हम इसमें डालेंगे पुदीना के कुछ पत्ते। तो पुदीना के पत्ते को यहाँ पे हम इस तरह से अच्छी तरह से धो लिए हैं और इसे एकदम पतले पतले करके हम काट लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे हाफ कप के करीब पानी। और अब हम एक बोल ले लिए हैं, उसके ऊपर हम सूती कपड़ा लगा दिए हैं। और अब हम जो ग्रेट करके खीरा रखे हुए हैं इसमें हम डाल देंगे और चारों तरफ से इसे हम इस तरह से पकड़ लेंगे और सारे जूस को हम इस तरह से निचोड़ निचोड़ के गाड़ लेंगे। ये बहुत ही Healthy juice होता है, खासकर ये समर के लिए। और ये मॉर्निंग जूस है, मॉर्निंग में आप अगर एक गिलास पी लेते हैं तो एकदम तरोताज़ा रह सकते हैं। तो सारे जूस को हम इस तरह से निचोड़ निचोड़ के निकाल लिए हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून हनी और हाफ टी स्पून हम इसमें काला नमक ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। और इसमें हम one table spoon lemon juice गाड़ देंगे। और ये हमारा एकदम खीरे का एकदम तरो ताज़ा जूस बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम दो ग्लास ले लिए हैं। अब हम इसमें आइस के कुछ क्यूब डाल देंगे और जो जूस बना के रखे हम इसमें ऐड कर देंगे।
और हम यहाँ पे पुदीना के पत्ते से गार्निश कर देंगे। ये हमारा जूस बन के तैयार हो गया है। तो इसे समर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जो यहाँ पे खीरे के जूस निकालने के बाद वेस्टेज बचा है, उसका हम देखिए क्या करते हैं। तो एक बोल में इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसका हम एकदम हेल्दी रायता बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो रायता बनाने के लिए हम यहाँ पे करीब डेढ़ कप दही लिए हैं, एकदम फ्रेश कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। और एक बीटर से इस तरह से इसे हम बीट कर लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो खीरे का वेस्टेज है इसमें हम डालेंगे, यहाँ पे हम वन टेबल स्पून पुदीना के पत्ते डाले हैं कटा हुआ, और यहाँ पे एक हरी मिर्ची जिसे हम बारीक काट कर ऐड कर दिए हैं। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग इसे घटा बढ़ा सकते हैं। हाफ टी स्पून हम सफ़ेद नमक, हाफ टी स्पून काला नमक, और उसके बाद हाफ टी स्पून ही हम यहाँ पे भुना जीरा पाउडर ऐड कर दे रहे हैं। और जो दही हम बीट करके रखे हुए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और उसके बाद हम यहाँ पे एक कप अनार डालेंगे इसमें। ये बहुत ही हेल्दी रायता होता है इस समर में खासकर अभी। और अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ इसे हम मिक्स कर देंगे। ये हमारा खीरे का हेल्दी रायता बनके तैयार हो गया है। तो दोनों रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा।
और उम्मीद है आप लोगों को दोनों रेसिपी बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी होता है खासकर समर के लिए। और अगर वीडियो अच्छा लगता है बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.